नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्मी में टैनिंग से बचाव हम कैसे करें। बेसिकली गर्मी के मौसम में बाहर जाना किसी चैलेंज से कम नहीं है, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा धूप है और ऐसे में यदि हम धूप में चले जाते हैं तो धूप में जाने की वजह से हमारी त्वचा पर टैनिंग हो जाती है, जिसकी वजह से हमारी त्वचा बहुत ही रूखी सूखी हो जाती है और जो नेचुरल रंगत होती है हमारी त्वचा की उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ जाती है। और अपनी स्किन को टैनिंग से बचाने के लिए बहुत से लोग नए नए तरीके अपनाते हैं। कुछ लोग ब्यूटी पार्लर में भी जाते हैं और बहुत सी जो SPF वाली जो क्रीम होती है, सनस्क्रीन लोशन होते हैं, स्क्रब होते हैं आदि जैसे ब्यूटी प्रोडक्ट हैं, उनका भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। लेकिन फिर भी उनको कभी कभी क्या होता है कि जो मन चाहे रिजल्ट होते हैं वो उनको रिजल्ट नहीं मिल पाते हैं। लेकिन मैं आपको पता है कि कुछ ऐसे तरीके होते हैं, यदि हम अपने खान पीन में कुछ बदलाव करेंगे तो अपनी जो त्वचा को धूप से काफ़ी हद तक बचा सकते हैं और धूप की वजह से जो टैनिंग हमारे स्किन पर हो जाती है उससे भी हम काफ़ी हद तक बच सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और यदि अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर से करें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए। मैं हूं आपका अपना family health consultant doctor AK Singh और यहां पर बातें होती हैं हेल्थ और फिटनेस की और आपको सही जानकारी और सही सलाह दी जाती है। चलिए अब बात करते हैं कि हम क्या ऐसा खाएं पिएं जिससे कि हम गर्मियों में भी बचे रहें और साथ में अपनी जो त्वचा है, त्वचा को भी अपनी काफ़ी हद तक जो चिलचिलाती धूप है, टैनिंग से अपनी त्वचा को भी हम कैसे बचा सकते हैं। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट और पहला तरीका रहता है कि तरबूज का सेवन, वाटरमेलन का सेवन आप करेंगे तो ये हमारे सेहत के लिए गर्मी में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि ये काफ़ी लंबे समय तक हमारी बॉडी को हाइड्रेट भी बना के रखता है। तो तरबूज के अंदर जो लाइकोपिन तत्व होता है यह सूर्य की खतरनाक किरणों से हमारी त्वचा की रक्षा करती है और इसमें जो मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है वो त्वचा को अल्ट्रावायलेट ए और अल्ट्रावायलेट बी जो खतरनाक किरणें होती हैं उनसे काफ़ी हद तक बचाती है। तो नेक्स्ट है ब्लूबेरी का प्रयोग। ब्लूबेरी जो होती है विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत होती है और ये त्वचा पर होने वाली जो झुर्रियाँ होती हैं, झुर्रियों से हमारी त्वचा की रक्षा करती है और इसके अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है वो हमारे शरीर की जो डेड सेल होती है यह उनको रिमूव करता है और नई सेल बनने को प्रमोट करता है, अर्थात हमारी स्किन को काफ़ी हद तक टैनिंग से बचाता है। नेक्स्ट तरीका है वो है गाजर और हरी सब्जी का प्रयोग। आपको गाजर और हरी सब्जी का प्रयोग करना है क्योंकि गाजर के अंदर जो बीटा कैरोटीन होता है वह विटामिन ए का सिंथेसिस करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होता है हमारे शरीर के लिए, जिससे कि हमारी त्वचा पर टैनिंग नहीं हो पाती है। और नेक्स्ट तरीका है गाजर और हरी सब्जी का प्रयोग। यदि आप गाजर का प्रयोग करते हैं तो गाजर में बीटा कैरोटीन होती है जो कि विटामिन ई का निर्माण हमारे शरीर में करती है। इससे हमारी त्वचा पर टैनिंग का असर नहीं होता, अर्थात धूप का असर बहुत कम होता है। और साथ में यदि हम हरी पत्तेदार सब्जी खाते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में विटामिन ए मिल जाता है और साथ में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मिल जाता है, जिससे कि हमारी त्वचा धूप से और काफ़ी हद तक बची रहती है और टैनिंग का असर भी नहीं हो पाता है। नेक्स्ट तरीका है सीड्स का प्रयोग। आपको अपनी त्वचा से टैनिंग से बचाने के लिए सीड्स का प्रयोग करना चाहिए। आप सीड्स में अखरोट, अलसी और चिया के बीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इनमें ओमेगा 3 एसिड से ये भरपूर होती हैं, जो कि धूप से स्किन को डैमेज होने से काफ़ी हद तक बचाती हैं। नेक्स्ट तरीका है आप ग्रीन टी का इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि यदि आप ग्रीन टी का नियमित रूप से इस्तेमाल करते हैं तो हमारी त्वचा को ये टैनिंग से काफ़ी हद तक बचाती है। साथ में बॉडी को डिटॉक्स करने के साथ साथ हमारी स्किन की जो इलास्टिसिटी होती है उसको भी काफ़ी मेंटेन करती है। इसलिए हमें ग्रीन टी का सेवन सुबह शाम ज़रूर से करना चाहिए, इससे हमारी त्वचा पर टैनिंग का असर नहीं हो पाता है। और नेक्स्ट तरीका है फूल गोभी का प्रयोग, क्योंकि इसमें मौजूद जो एंटीऑक्सीडेंट होता है वो त्वचा के फ्री रेडिकल्स को रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। और फूल गोभी में अल्फा अमीनो एसिड और यूरोकेनिक एसिड भरपूर मात्रा में होते हैं, जो कि त्वचा को हानिकारक सूर्य की किरणों से बचाते हैं, अर्थात हमारी त्वचा को टैनिंग से दूर रखती हैं। तो ये सब नॉर्मल तरीके हैं जिन्हें हम अपनी त्वचा को धूप से काफ़ी हद तक बचा सकते हैं। यदि आप इन तरीकों को अपनाओगे तो हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेगी। साथ में धूप की वजह से हमारे बालों पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है और इसके संबंध में मैं पहले भी काफ़ी ज़्यादा वीडियो बना चुका हूँ। यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं तो आपको यह वाली वीडियो देखनी चाहिए और यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तो आपको ये नीचे वाली वीडियो देखनी चाहिए। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।